एन्टी ए यूजी सनेक्ट यानि निमिजनेक्ट डाउनलोड इट उन गूगल प्ले स्टार नमस्कार दोस्तो आज हम बात करने वाले हैं टाइप ओफ एटिटूडनल स्केल के बारे में दोस्तो इसमें से वैसे तो बहुत ज्यादा कोशन नहीं आये हैं लेकिन अब नएस लेवस के अनुसार इसमें से कोशन आने स्टार्ट हो गई है तो इस टोपिकों का नाम अलिए बहुत ज्यादा जरूरी है आज की इस वीडियो में हम थ्रस्टोन स्केल, गुटमें स्केल, लाइकट स्केल और सिमेंटिक डिफ्रेंशेट स्केल के बारे में आज हम बात करने वाले हैं तो दोस्तो यी वीडियो आप पूरा देखना और ध्यान से देखना दोस्तो अगर आप NTE UGC NET JRF 2021 की त्यारी कर रहे हैं तो अन अकैडमी दवरा फरी लाइव क्लास से चलाई जा रही है इसके अंदर आपको पूरा रोड मैप बताये जाएगा, पूरी स्ट्रेटेजी बताये जाएगी कि आपको किस तरह से JRF क्लियर करना है और यहाँ पे दोस्तो आपको 18 सब्जेक्ट के टॉप एड्यूकेटर मिल जाएंगे स्टडी करने के लिए इसके साथ दोस्तो अगर आप लेवर लो में स्टडी कर रहे हैं तो आप 12 तारिक को क्लास से जोइन कर सकते हैं तारिक से कोर्स शुरू हो रहा लक्समी कुछवा आपको पढ़ाने वाली है इन सभी के लिंक दोस्तो आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे इसके साथ दोस्तो अगर आप यूजी सी नेट की बहुत अच्छे तरीके से त्यारी करने वाले हैं तो 2021 21 के लिए new batch launch हो रहा है और 1 December से launch हो गया वो आप जोइन कर सकते हैं और इसके जो प्राइज है दोस्तो वो जल्दी ही बढ़ने वाले हैं तो अगर आप यह जोइन करना चाहते तो दोस्तो लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और दोस्तो अनकेडमी पर जाएंगे तो वहाँ पे वीडियो देखने के लिए आपको एक code यूज करना होगा वीडियो अनलोक करने के लिए दोस्तो आप एक code यूज कर सकते हैं निम्मी जी एन टी है यह आप code ध्यान में रखना यह भी आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा सबसे पहले हम बात करते हैं दोस्तों इसके अंदर ये देखें गुणात्मक अनुसंधान के अंदर इन स्केल का यूज किया जाता है और इसलिए इनको attitudinal स्केल बोला जाता है और एक और तरह के स्केल होते हैं measurement स्केल, nominal स्केल, ordinal स्केल, interval स्केल, ratio स्केल उसक से भी question आते हैं वो स्केल अलग है और ये स्केल अलग है लेकिन कहीं ना कहीं ये एक दूसरे से मिलते हुए है तो इन सभी के बारे में हम आज बात करेंगे ये देखें सबसे नमबर एक पर आता दोस्तों हमारे पास thrust on scale आता है thrust on scale क्या होता है इसके बारे में हम देखते है thrust on scale are also called equal appearing interval scale ये देखें दोसों ये चीज हमें याद रखना बहुत ज़्यादा जरूरी है यहीं पर क्यूंकि इसमें से question पहले आज का UGC net के अंदर thrust on scale को और किस नाम से पुकारा जाता है तो इसको दोसों equal appearing interval scale के नाम से भी पुकारा जाता है और इसके अंदर दोसों it is used to track behavior attitude और feeling toward a subject यानि कि किसी subject के प्रती किसी व्यक्ति कि क्या feeling है क्या behave है और क्या attitude है उसका subject से related उसको measure करने के लिए हम इस scale का use करते हैं thrust on scale का use करते हैं this scale consists of statement about a particular is your topic where each statement has a numerical value यानि कि कि किसी subject के प्रती statement होती है यहाँ पर हर statement का अपना एक numerical value होती है जैसे कि हम बात करके चले यहाँ पर मैं आपको एक example दिखा रहा हूं कि जैसे मान के चले कोई बच्चा है वो कहता कि science मेरे को पसंद है वो science कितनी पसंद है एक से लेके पांस तक हमें उसको number दे दिए strongly agree agree natural और strongly disagree इस तरह से हम वहाँ पर number दे देते है यहाँ पर statement होती है statement के साथ साथ हमारे यहाँ पर number होते हैं लेकिन यहाँ पर अगर हम पिछले measurement skill की बात करें nominal skill की बात करें तो दोस्तों उसके अंदर nominal skill के अंदर statement का number नहीं होता था तो यह चीज आप ध्याल रखना इस चीज के अंदर Thrust on skill के अंदर हम statement का number देते है numerical value देते हर statement की अगर कोई ऐस सविकार कर रहा किसी चीज़ को तो उसका हमें number देना पड़ेगा वहाँ पे और इसके बाद में दोस्तों यहाँ पे respondent attitude toward the topic as favorable और unfavorable यहने कि कितना वो like करता है कितना unlike करता है हर चीज़ का वहाँ पे numerical value आपको दिख जाएगी और आगे हम यहाँ पे दोस्तों आप हिंदी में भी देख सकते हैं और यहाँ पे हमने English में भी दिया हुआ है और देखें दोस्तों यह जो scale है scale को आप English में याद रखने की कोशिस करना क्यूंकि हिंदी में इनके words सक काफी confusing करने वाले हैं हिंदी में आप बहुत ज्यादा confused हो सकते हैं तो आप सभी से request है कि आप इनको English में याद रखने की कोशिस करना आगे हम बात करते हैं गुट्मेन scaling के बारे हम बात करते हैं गुट्मेन scaling is also called scaleogram analysis तो इसको scaleogram analysis के नाम से पुकारते हैं यह चीज़ आप याद रखना इसमें से question आज सकता है इसके इंदर क्या होता है दोस्तों इस विचार पर अधारित है कि वस्तू को निरंतरता के साथ इ एक व्यक्ति जो किसी एक वस्तू से सहमत है वह दूसरी वस्तू को भी सविकार करेगा देखिए इसको मैं आपको बहुत ही असानी से समझाने की कोशिस करता हूं मान के चलिए यह इस तरह से design किया जाता है इसके लिए कोई व्यक्ति अगर पीछे की तीन statement से agree है तो वो चो पर असलिल प्रोग्राम समाज के लिए हानिकारक है ठीक है कि कोई व्यक्ति वो यह चीज मान रहा है सविकार कर रहा है नमबर दो पर बच्चों को असलिल टीवी सो देखने की अनुमती नहीं दी जानी चाहिए यह भी वो सविकार कर रहा है टेलीविजन स्टेशन नमबर फोर है वो भी सविकार करेगा सरकार को टीवी से असलिल प्रोग्रामिंग पर परतिवंद लगा देना चाहिए यानि कि जो व्यक्ति इन स्टेटमेंट को उपरवाली को सविकार करेगा वो सवभाविक स्टेटमेंट नमबर फोर को भी सविकार करेगा तो इस स्केल के अंदर goodman skill के अंदर इस तरह से design किया जाता है ये continuing इस तरह की होती है कि पीछे की अगर कोई व्यक्ति statement select करता तो वो आगे की भी select करेगा तो इसके अंदर ये होता है दोस्तो और आगे हम बात करते हैं दोस्तो like it skill के बारे में बात करते हैं देखे it also called the submitted rating scale दोस्तों देखे हर skill हम पढ़ते हुआ रहे हैं और हर skill का एक अलग नाम से भी पुकारा जा रहा है ये सभी आपको पता होना जुरूरी है क्योंकि यूजी सी net के अंदर ऐसा ही question आ चुका है कि इस skill को दूसरे किस नाम से पुकारा जाता है ये हमें पता होना चाहिए और इसके अंदर दोस्तों इसके अंदर क्या है कि इसे submitted rating scale भी कहा जाता है किसी विच्छे के संबन्द में कई कतन विक्षित किये जाते हैं उत्तरदाता दृड़ता से सहमत हो सकता है या फिर ऐस हमत हो सकता है या फिर हो सकता है या निकि नेचरल वो हो सकता है यह सेम सेम कुछ कुछ मिलता जुलता है दोस्तों हमारा उपर वाला जो skill था यह था थ्रश्टरम skill था उससे ही कुछ कुछ मिलता जुलता है यह देखिए इसके अंदर भी दोस्तों कोई जैसे यहाँ पर हम बात करते जैसे यहाँ पर example दिया है only US season should be allowed to own broadcasting station तो यह कहरा कि जो US के season है उन्हीं के लिए broadcasting station होने चाहिए इसके बारे में इन्होंने यह scale दिया हुआ strongly agree, agree, natural, disagree, strongly, disagree यहाँ पर इन्होंने दिया हुआ इनका तो यह कुछ-कुछ वहाँ पहले वाले से मिलता हुआ है तो आप यहाँ पर example देख सकते हैं दोस्तों और देखें वैसे मैं आपको पहले बता चुका हूँ कि इस में से बहुत ज्यादा question नहीं आये हैं दोस्तों तो आप इनके बारे में basic समझ रख लेना इनहीं में से question आ जाएगा आगे हम बात करते हैं दोस्तों हमारे पास है semantic differentiated skill की बारे में बात करते हैं देखें दोस्तों यह किसके दवारा बनाया गा था सबसे पहले हमें यह पता होना चाहिए यह Osgood शूची और टैनेव दवारा बनाया गया था 1957 के अंदर इस skill के अंदर क्या होता है दोस्तों इसके अंदर हम to use to to use the technique a name or concept is placed at the top of series of seven point skill anchored by the bipolar attitude इसके अंदर क्या होता है कि किसी भी चीज को किसी नाम को किसी concept को top level पर रख दिया जाता है यहां पर यहां पर कहा है न कि bipolar attitude यहां पर दो attitude रखे जाते यानि कि दो चीजे रखी जाते सहमत या ऐस सहमत कहे सकते हैं यहां पर हम आपको एक example दिखाता हूँ जिससे आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा और उनके उन दोनों के बीच में सात पॉइंट होते हैं सात पॉइंट के अनुसार जो उत्तर जाता है वो अपने अनुसार उनको सेलेक्ट कर सकता है यहां पर देखें sample form for applying the semantic differentiate technique यहां पर दिया हूँ है time magazine जो है बाइस्ड है अनबाइस्ड है वो हमें बताना है कि time magazine के अंदर जो content आते हैं वो सही आते हैं या फिर बाइस्ड आते हैं वो किस तरह के होते तो हम यहां पर अपनी समझ के नुसार अपनी अच्छा के नुसार उसका अंसर दे सकत वर्थी यहां पर एक दो तीन चार पांच छे साथ यहां पर पॉइंट दीवें अगर हमें लगता है कि हम सात में से इसको च्यार नंबर देना चाहेंगे तो च्यार पर इस पे टिकट कर शकते हैं और यहां पर एक चीज याद रखना दोस्तों आई polar attitude का use होता है यह पहले exam के अंदर पूछा जा चुका है तो यह चीज आप ध्यान रखना और इसके अंदर दोस्तों multi variant factor analysis का use होता है आप इसको भी देख लेना दोस्तों यहां पर हमने Hindi English दोनों यहां पर दे रखा है आप असानी से इनको पढ़ सकते हैं और वैसे इसके अंदर बहुत ज्यादा question आज तक नहीं आए लेकिन आपको basic समझ होना जरूरी है और इस से related दोस्तों जो भी question आज के आज तक वो हम live mock test में आपको करवाएंगे तो आप live mock test जरूर देना ताकि आपको समझ में आज के कि इन में से किस तरह से question आते हैं exam के अंदर thank you दोस्तों दोस्तों evening में जो हम theory करवाते हैं उसी का सुबह हम live mock test भी लेते हैं उसके अंदर हम 2012 से लिखे अभी तक जितने वी question आया है वो सभी के सभी question उसमें हम cover up करवाते हैं आपको live mock test कैसे लेना है इसके लिए दोस्तों सबसे पहले आप हमारी app निमीजनेट इंस्टोल किजिए app install करने के बाद दोस्तों आपको chat के ऊपर click करना यह देखे chat का option आपको नीचे दिखाए दे जागा है यहाँ पर click करने के बाद दोस्तों आपके सामने यह आयाएगा February 2021 batch video and information इसके ऊपर click करना यहाँ पर click करने के बाद दोस्तों यहाँ पे हम daily के daily link डालते रहते हैं जैसे सुबह 9 बजे हमारा live mode test होता है तो हम इसको रात को या सुबह 7 बजे इसमें link डाल देते हैं आपके पास दोस्तों notification भी आ जाता है या फिर आप manually app में आके यहाँ पे chat पे भी इस link को ले सकते हैं और बिलकुल असानी से हमारी live class join कर सकते हैं थैंक दोस्तों